किसी के साथ भी हो सकता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि ये धोखा हुआ है और भविष्य में नहीं होगा, लेकिन ये समझना बेहद जरूरी है कि इसका परिणाम क्या होगा। आज जो आप देख रहे हैं ना, ये जमीन का रजिस्ट्री हुआ, आज नहीं हुआ, आज से 40 साल पहले हुआ, आज की बात नहीं है, 40 साल पहले की बात है जब इसका रजिस्ट्री किया गया। और आज क्या किया गया, फिर से उसका रजिस्ट्री किया गया। अगर अब ये गलत हुआ है तो क्या इसको कैंसिल करा सकते हैं, इस रजिस्ट्री यानी इस बैनामा को कैंसिल करा सकते हैं? क्या इसके लिए कोई कानून है? अगर 40 साल पहले वाला ही गलत हुआ तो 40 साल पहले वाला को कैसे कैंसिल कराएंगे? क्या उतना पुराना रजिस्ट्री का डॉक्यूमेंट कैंसिल किया जा सकता है? क्योंकि अब अभी का जो समय है वो बहुत पहले की बात है, हो सकता है कि उसका इंफॉर्मेशन अब निबंधन कार्यालय में दर्ज भी ना हो या उसको ढूंढना काफी मुश्किल हो, तो उस केस में क्या होगा? समस्या देखें, सबसे बड़ी बात यह है कि मिले चाहे नहीं मिले, दस्तावेज वहां पर जो है या इंफॉर्मेशन उसकी जानकारी प्राप्त हो चाहे नहीं हो, रजिस्ट्री तो कैंसिल हो सकता है, लेकिन कैसे, क्या प्रक्रिया होगा? क्या नया जमीन का रजिस्ट्री ही सिर्फ कैंसिल होता है? तो बिल्कुल नहीं, पुराना भी होगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि उस समस्या को समझना पड़ेगा। महेश प्रसाद के दो बेटे थे, दिवाकर प्रसाद और मनोहर प्रसाद, और लेकिन दिवाकर प्रसाद की एक ही बेटी थी और उसका नाम जो है वो अभिलाषा। लेकिन मनोहर प्रसाद के दो बच्चे थे, सनोज और अनिस। अब सीधी सी बात है, पॉइंट पे चलते हैं। अब ये प्रॉपर्टी है, ये जमीन है। अब मनोहर प्रसाद ने सोचा कि ये जमीन जो है ये तो रोड के साइड में है और इसका आप समझ सकते हैं किसी भी रोड साइड का जो जमीन होता है उसका कीमत काफी ज्यादा होता है। आप अगर खरीदने जाएंगे, अगर उसमें कहीं ना कहीं कोई रास्ता होगा, रोड से अटैचमेंट होगा, तो आप समझ सकते हैं उसका वैल्यूएशन कितना ज्यादा होता है। आपका जो नॉर्मल प्रॉपर्टी है उससे कई एक गुना ज्यादा उसका वैल्यूएशन होता है। तो मनोहर प्रसाद ने सोचा कि मेरे जो भाई हैं उनकी तो सिर्फ एक बेटी है और इस संपत्ति को हम बेच लेते हैं। और मनोहर प्रसाद ने क्या किया, जो है यानी उस संपत्ति को बेचकर और किसी शहर में है ना, उन्होंने संपत्ति जो है खरीद ली।
रोड साइड की प्रॉपर्टी तो चला गया। अब अब आप, आप कहेंगे कि ये कैसे बिक सकता है, इसमें तो दिवाकर प्रसाद है। देखें, बिकने का मेन कारण ये है कि इसमें जो महेश हैं, महेश प्रसाद जो हैं, उन्हीं के नाम से संपत्ति था और ये दोनों को, दोनों के पिता थे। और पहले का देखें, बहुत राज्य में अगर जो बैनामा है, जो रजिस्ट्री है, उसके नियम जो हैं वो कुछ अलग-अलग हैं। अब कुछ अलग-अलग हैं तो ऐसा मतलब नहीं है कि वहां पर जो प्रोसेस है या और वहां का जो कानून है वो अलग है। नियम ये है कि बहुत जगह ऐसा होता है कि ये संपत्ति की रजिस्ट्री बैनामा तभी किया जाएगा जब आपके नाम से दर्ज है, और ये अभी का है, वर्तमान का। पहले तो ऐसा हर जगह वही था, और अब इसको जो है इम्प्रूव किया जा रहा है, इस पे और कार्य किया जा रहा है, इसको ऑनलाइन वे में सारा कार्य किया जा रहा है कि आप बेचने के हकदार तभी बन सकते हैं जब वो आपके नाम पर हो। लेकिन जो है पहले और अभी भी बहुत बहुत ऐसे राज्य में है कि दादा के नाम से भी संपत्ति है तो जाके उसका पोता भी बेच सकता है, उसकी पोती भी बेच सकती है, उसका बेटा भी बेच सकता है, और अभी भी ये कानून है। तो अब यहां पर जो बेचा गया संपत्ति वो मनोहर प्रसाद के द्वारा बेचा गया। उन्होंने क्या किया, संपत्ति बेचकर शहर में संपत्ति तो खरीद लिया, ठीक है, और यहां पर किसका हिस्सा चला गया, दिवाकर प्रसाद का। देखिए, इसलिए कि दिवाकर प्रसाद की एक ही बेटी थी। अब ये समस्या सब जो है अगर देखा जाए कि ठीक है, उस समय दिवाकर प्रसाद जो है एक तरह से दूसरा प्लॉट को लेकर अपने हिस्से में, दूसरा प्लॉट को वो अपने हिस्से में लिए, और एक तरह से नहीं होता है कि परिवार में विवाद ना बढ़े, ठीक है, तो उस तरीके से पूरा एक आप समझ सकते हैं कि इसको मेल मिलाप जो है परिवार में वो कर लिया गया है ना। तो मेल तो हो गया परिवार में। दिवाकर प्रसाद उस प्रॉपर्टी के एवज में दूसरे जगह जमीन प्राप्त कर चुके हैं, लेकिन एक समय ऐसा आता है भाई, ये प्रॉपर्टी तो रोड साइड की पहले भी है और आज भी, आज भी उसका कीमत जो है आस। अब एक समय ऐसा आया कि जो उनकी बेटी है, जब वो जो है बच्ची बड़ी होती है, उनको पता चलता है कि ये जो संपत्ति है, ये संपत्ति की कीमत का ये गुना ज्यादा है जो कि हमको हिस्सा मिला हुआ है, हमारे पिता को इसमें हिस्सा नहीं दिया गया, इसको गलत तरीके से बेच दिया गया। अब आप समझ सकते हैं कि ये जो संपत्ति में इनको भी हिस्सा मिलना चाहिए था, लेकिन हिस्सा नहीं दिया गया। तो अब इनके द्वारा अब जो ये संपत्ति बेचे, बेचा गया, तो जो क्रेता था, खरीदने वाला, वो इतना बड़ा बेवकूफ कि आज तक जो है दाखिल खारिज नहीं कराया, दाखिल खारिज नहीं कराया।
अब आप समझ सकते हैं कि आज तक वो जो है खरीदने वाला दाखिल खारिज नहीं कराया तो ये संपत्ति में सरकार के दस्तावेज में होगा। महेश प्रसाद का ही परिवार में तो मेल हो था एक तरह से। मनोहर प्रसाद ने भी ऐसा सोचा, मनोहर प्रसाद के द्वारा तो जो किया गया किया ही गया। और जो है दोनों भाई में जब ये बात का पूरा एक तरह से आप समझ सकते हैं कि समझौता हो गया कि ठीक है आप अपने जगह पे सही हैं, उनको भी एवज में जमीन दे दिया गया। लेकिन एक समय ऐसा आया कि उस बेटी के द्वारा उस उस प्रॉपर्टी के 50 परसेंट हिस्से को यानी उसका जमीन को दूसरे को बेच दिया गया, उसका रजिस्ट्री किया गया और जो खरीदार था उस संपत्ति पे जाके वो कब्जा किया। क्यों? कि इसका दाखिल खारिज भी हो गया और प्रशासन के द्वारा जो है कब्जा करवाया गया। और दाखिल खारिज जो है होना आपको कानूनी अधिकार दिखाता है। आपको प्रशासन के द्वारा भी तभी मदद किया जाएगा, आपको अधिकारी के द्वारा भी तभी मदद किया जाएगा जब आप संपत्ति का दाखिल खारिज यानी मोटेशन भी करा लेंगे जमीन की रजिस्ट्री यानी बैनामा कराने के साथ साथ। लेकिन आप नहीं कराते हैं तो इसका मतलब है कि आपका, या मान लेते हैं आपका दाखिल खारिज रिजेक्ट हो रहा है, तो इसका इससे साफ साफ पता चलता है कि आप जो संपत्ति खरीदे हैं उसमें किसी न किसी प्रकार का मतभेद है, किसी न किसी प्रकार का कानूनी विवादित है और किसी न किसी प्रकार का हो सकता है फर्जीवाड़ा है। आज आपका दाखिल खारिज क्यों नहीं हो रहा? दाखिल खारिज जो है आप नहीं करवाए तो अभी भी वक्त है, आप करवा सकते हैं और कराना चाहिए। अगर आप नहीं कराएं तो ये आपकी गलती है। अब आप समझ सकते हैं इस ये जो पूरा प्रकरण हुआ कि जो है उस बेटी के द्वारा वो संपत्ति को बेच दिया गया, इसलिए कि वो संपत्ति उसके, उस संपत्ति में उसके पिता का भी अधिकार था। अब आप समझ सकते हैं, समझ सकते हैं कि अगर आपके मन में ऐसा सवाल होता होगा कि अगर पुराना रजिस्ट्री का दाखिल खारिज हो जाता, देखें दाखिल खारिज हो जाता तब भी उस बेटी को अधिकार मिलता, लेकिन अब इस बेटी को अधिकार लेने के लिए कोर्ट जाना पड़ता, ये डायरेक्ट उसको बेचने का जो है अधिकारी नहीं बनती। इसीलिए कि जब तक ये सबसे पहले अपना हक उसमें लेती, पहले जो है उसके यानी जो पुराना व्यक्ति है जो खरीदा है उसके नाम से उसका मोटेशन कायम है, उसका नाम दर्ज है, तो इसलिए बेचने का अधिकार नहीं होता।
ये जो उनकी बेटी है वो संपत्ति को बेच नहीं सकती थी। अब अगर यानी ऐसा अधिकार प्राप्त करना होता तो आपके मन में अगर ऐसा सवाल है कि क्या अधिकार कोर्ट के द्वारा दिया जाता, तो बिल्कुल दिया जाता। देखें, नियम है कि अगर कोई भी बाप दादा की संपत्ति है तो सभी को बराबर मिलेगा। ऐसा नहीं है कि अब एक भाई अगर रोड वाला पार्ट है तो वो बेचकर निकल जाएगा तो इसका मतलब है दूसरे का हिस्सा चला गया। मतलब आप किसी का हिस्सा अगर बेच देंगे, इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी भाई है और किसी भाई का हिस्सा जो है वो बेचकर निकल जाएगा वहां से, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसका हिस्सा चला जाएगा। वो परिवार का सदस्य है, वो भी उसका अधिकारी है और इसमें जो खरीदने वाला है उस उसी को नुकसान हो सकता है, इसलिए कि वो जो है संपत्ति में पैसा भी लगाया और कानूनी दावपेच में भी पड़ गया। तो इसीलिए जब भी संपत्ति को खरीदें, संपत्ति में हिस्सेदार का पता जरूर करें। जब भी संपत्ति को खरीदें उसका दाखिल खारिज मोटेशन जरूर कराएं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।